हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर कुछ जरूरी अपडेट है। सऊदी अरब के लिए फ्लाइट की बुकिंग शुरू हो चुकी है, उसको लेकर अपडेट है। इसके अलावा दुबई विजिट वीजा शुरू होने जा रहा है, उसको लेकर अपडेट है। शारजा को लेकर अपडेट है, साथ में ही ओमान फ्लाइट को लेकर अपडेट है और श्रीलंका को लेकर भी अपडेट है। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल की खबरों से जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। सबसे पहले बात करते हैं सऊदी अरब को लेकर, India Saudi Flight को लेकर, जिसको लेकर हर कोई बेताब है। और आखिरकार बेताब हो भी क्यों ना, क्योंकि होते करते डेढ़ साल के बाद फ्लाइटें शुरू होने जा रही है इंडिया से सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट। इसको लेकर एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से जानकारी दी गई है, जिसमें बताया गया है कि फ्लाइट की बुकिंग शुरू हो चुकी है। जो भी लोग ट्रेवल करना चाहते हैं इंडिया से सऊदी अरब के लिए, वो टिकट बुक कर सकते हैं। तो अभी जो भी लोग इंडिया से सऊदी अरब ट्रेवल करेंगे डायरेक्ट, जो लोग जाएंगे उनको बताया गया है कि वो लोग अभी जा पाएंगे जिन लोगों ने अपना वैक्सीन का दोनों डोज सऊदी अरब में लगवाया हुआ है, छुट्टी पर आए हुए हैं इंडिया, उनका एग्जिट री एंट्री वैलिड है, उनका इकामा अभी वैलिड है और उन्होंने वैक्सीन की दोनों डोज सऊदी अरब में लगवाई है, तो वो लोग अपना टिकट बुक करके सऊदी अरब जा सकते हैं डायरेक्ट। इसको लेकर एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से जो जानकारी दी गई है वो जानकारी आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। जो फ्लाइट टिकट के बारे में बताया गया है कि अभी केरल के चार एयरपोर्ट से फ्लाइट ऑपरेट होंगी सऊदी अरब के लिए। जो चार एयरपोर्ट है जहां से फ्लाइटें ऑपरेट होंगी सऊदी अरब के लिए, वो है कोझिकोड है एक, और दूसरा कोची है, तीसरा कन्नूर है और चौथा तिरुवनंतपुरम है। तो इन चार एयरपोर्ट से सऊदी अरब के लिए फ्लाइट ऑपरेट होगी। जो दम्माम के लिए फ्लाइट ऑपरेट होगी वो हफ्ते में तीन दिन फ्लाइट ऑपरेट होगी, एक फ्राइडे को ऑपरेट होगी, दूसरी संडे को और तीसरी ट्यूसडे को। ये दम्माम के लिए फ्लाइट ऑपरेट होगी हफ्ते में तीन दिन। इसके अलावा जो रियाद के लिए फ्लाइट ऑपरेट होगी वो होगी मंडे को, वेडनेसडे को, थर्सडे को और सैटरडे को। ये चार फ्लाइटें ऑपरेट होंगी, चार दिन हफ्ते में फ्लाइट ऑपरेट होगी रियाद के लिए। केरल के इन एयरपोर्ट से जो मैंने बताया अभी, कोझिकोड, कोची, कन्नूर, तिरुवनंतपुरम, तो इन जगहों से फ्लाइटें शुरू हो रही हैं। इसकी बुकिंग शुरू हो चुकी है। जो भी लोग जाना चाहते हैं, जो लोग एलिजिबल हैं, जो लोग पात्र हैं, जो लोग सऊदी अरब से वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर इंडिया आए हुए हैं छुट्टी पर, वो लोग जा सकते हैं। ट्रेवल करने से पहले बहत्तर घंटे के अंदर आपको पीसीआर टेस्ट कराना होगा, उस पर क्यूआर कोड का होना जरूरी है, आपका तवक्कलना पर इम्यून बताना चाहिए और इसके अलावा ट्रेवल करने से बहत्तर घंटे पहले आप मुकीम पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे, अपना डिटेल वहां पर फिल करेंगे। तो ये सऊदी अरब जाने वालों के लिए। बहरहाल अभी और एयरपोर्ट से भी फ्लाइटें शुरू होंगी, दिल्ली से, मुंबई से, हैदराबाद से, लखनऊ से और कई सारे एयरपोर्ट से फ्लाइटें शुरू होंगी, क्योंकि अभी जाने वालों की संख्या कम रहेगी, क्योंकि अभी उन्हीं लोगों को अलाउ किया है जो लोग वैक्सीनेटेड है सऊदी अरबिया में।
जब उनको अलाउ किया जाएगा, जो लोग वैक्सीन इंडिया में लगवा चुके हैं या जो एक डोज सऊदी अरब में लगवा कर आए हैं, एक डोज इंडिया में लगवाए हुए हैं, जब इन लोगों को अलाउ किया जाएगा तो निश्चित तौर पर फ्लाइटें धीरे धीरे बढ़ती जाएंगी। तो ये एक प्रक्रिया है जो शुरू हुई है। बहरहाल अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। ओमान से अगली अपडेट है दोस्तों। तो ओमान ने रेजिडेंसी कार्ड यानी जो इकामा है, जो आईडी है, जो रेजिडेंसी आईडी है, उन्हीं लोगों का बढ़ाने का फैसला किया है जो लोग वैक्सीनेटेड हैं, यानी जिन्होंने ओमान में अपना वैक्सीन लगवाया है, वैक्सीन लगवा चुके हैं, उन्हीं का अब रेजिडेंसी परमिट बढ़ाया जाएगा, आगे बढ़ाया जाएगा। इसके अलावा ओमान की तरफ से एक अपडेट और है, जिन लोगों का नया वीजा निकला हुआ था वो ट्रेवल बैन की वजह से जा नहीं पाया, उनका वीजा एक्सपायर हो गया, तो उनके वीजे को एक्सटेंड किया जाएगा। इस साल के आखिर तक उसकी वैलिडिटी रहेगी, यानी 2021 के दिसंबर तक उसकी वैलिडिटी रहेगी, तो उनको घबराने की जरूरत नहीं है। वीजे को एक्सटेंड करने का फैसला किया गया है ओमान की सुप्रीम कमेटी के द्वारा। तो फ्लाइटें एक सितंबर से शुरू हो रही है ओमान के लिए। अभी टिकट आ, काफी महंगे आ रहे हैं, तो थोड़ा रुकना होगा ओमान जाने वालों के लिए, क्योंकि अभी शुरू में फ्लाइटें काफी महंगी है। तो एक सितंबर से लोग ट्रेवल करेंगे ओमान के लिए। अगली अपडेट दोस्तों UAE दुबई को लेकर है। तो जो भी लोग परेशान थे, जो भी लोग लगातार इंतजार कर रहे थे कि UAE Tourist Visa कब ओपन करेगा, लोग टूरिस्ट वीजा पर कब डायरेक्ट ट्रेवल कर पाएंगे, तो बहरहाल उन लोगों के लिए अच्छी खबर है। तीस अगस्त से यानी कल से UAE सभी कंट्री के लिए, सभी देशों के लिए टूरिस्ट वीजा को रिज्यूम करने जा रहा है। कल से टूरिस्ट वीजा इशू होने शुरू हो जाएंगे। जो भी लोग फुल्ली वैक्सीनेटेड हैं इंडिया में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, नेपाल में, श्रीलंका में और कहीं भी दुनिया के हर देश के लिए ये फैसिलिटी शुरू होने जा रही है कल तीस अगस्त से कि टूरिस्ट वीजा इशू होने जा रहा है। जो भी लोग ट्रेवल करना चाहते हैं टूरिस्ट वीजा पर UAE के लिए, वो लोग अब ट्रेवल कर पाएंगे, डायरेक्टली ट्रेवल कर पाएंगे बिना किसी तीसरे देश में चौदह दिन रुके हुए। तो क्योंकि UAE में बड़ी संख्या में लोग टूरिस्ट वीजा पर ही ट्रेवल करते हैं, तो टूरिस्ट वीजा बंद होने से लोग जा नहीं पा रहे थे, ट्रेवल नहीं कर पा रहे थे। तो अब कल से रिज्यूम होने जा रही है टूरिस्ट वीजा की सर्विस। कल से वीजा इशू होने शुरू होंगे, लोग ट्रेवल भी कर पाएंगे बहुत ही आसानी के साथ में, बशर्ते वो लोग वैक्सीनेटेड होने चाहिए। जो वैक्सीन UAE में अप्रूव्ड है, वो अगर वैक्सीन उन्होंने लगवा रखी है तो वो लोग ट्रेवल कर पाएंगे UAE के लिए टूरिस्ट वीजा पर, क्योंकि बड़ी संख्या में लोग टूरिस्ट वीजा पर ट्रेवल करते हैं, वहीं पर जाकर काम ढूंढते हैं, अपने वीजे को कन्वर्ट कराते हैं एम्प्लॉयमेंट में। तो जिन लोगों के सवाल थे कि Dubai Tourist Visa कब इशू होगा, UAE Tourist Visa कब इशू होगा, कब लोग ट्रेवल कर पाएंगे इंडिया से UAE के लिए डायरेक्ट टूरिस्ट वीजा पर, तो बहरहाल वो सारे लोग अब ट्रेवल कर पाएंगे UAE के लिए टूरिस्ट वीजा पर। कल तीस अगस्त से रिज्यूम हो रहा है टूरिस्ट वीजा का सर्विस। आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं ये सऊदी गजट का स्क्रीनशॉट, जिसमें बताया गया है कि UAE Tourist Visa रिज्यूम होने जा रहा है तीस अगस्त से सभी देशों के लिए जो लोग वैक्सीनेटेड हैं। तो वैक्सीनेटेड जो भी लोग हैं वो लोग टूरिस्ट वीजा पर अब UAE ट्रेवल कर सकते हैं डायरेक्टली, UAE के लिए इंडिया से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, दुनिया के हर देश से तो ये टूरिस्ट वीजा की सर्विस रिज्यूम होने जा रही है। ये UAE की तरफ से जानकारी आ चुकी है। और अगली अपडेट दोस्तों शारजा से है। शारजा जो भी लोग ट्रेवल करेंगे या कर रहे हैं अभी, तो उनके लिए दो ऐप का अब मोबाइल पे डाउनलोड करना अनिवार्य कर दिया गया है। उसके बगैर वो ट्रेवल नहीं कर पाएंगे, ये जरूरी कर दिया गया। एक जो ऐप है उनके मोबाइल पे रहना चाहिए वो है UAE फास्ट ट्रैक, और इसके अलावा दूसरा जो ऐप है वो ICA UAE स्मार्ट। ये दो एप्लीकेशन आपके मोबाइल पर इंस्टॉल होने चाहिए। ये आपको गूगल प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा, इसके अलावा ऐप ऐप स्टोर पर भी मिल जाएगा, एप्पल के ऐप स्टोर पर आपको ये मिल जाएगा। तो ये दो एप्लीकेशन आपके मोबाइल पर होना चाहिए अगर आप इंडिया से शारजा के लिए ट्रेवल कर रहे हैं तो। तो ये दोस्तों शारजा को लेकर अपडेट है। अगली अपडेट श्रीलंका को लेकर है। तो श्रीलंका ने भी अपने बॉर्डर को ओपन कर दिया है, फ्लाइटें शुरू हो चुकी है श्रीलंका के लिए। जो भी लोग श्रीलंका ट्रेवल करना चाहते हैं वो श्रीलंका ट्रेवल कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोग सऊदी अरब ट्रेवल करना चाहते हैं वाया श्रीलंका होकर, यानी श्रीलंका चौदह दिन क्वारंटीन होकर अगर सऊदी अरब आप जाना चाहते हैं तो ये आपके लिए एक अच्छा विकल्प है। ये एक आपके लिए सुलभ रास्ता है, आसान रास्ता और बढ़िया रास्ता है, और अन्य जगहों से ये थोड़ा सस्ता भी आपको पड़ेगा। तो सऊदी अरब अगर आप जाना चाहते हैं, इंडिया में वैक्सीनेटेड है, आप इंतजार नहीं करना चाहते हैं कि सऊदी अरब का उनके लिए डायरेक्ट परमिशन देगा। जो लोग अपने यहाँ वैक्सीन लगवा चुके हैं, यानी जो लोग इंडिया में वैक्सीन लगवा चुके हैं उनको पता नहीं कब परमिशन देगा। अगर आप इसका इंतजार नहीं करना चाहते, आप थोड़ा जल्दी निकलना चाहते हैं तो आप श्रीलंका से होकर भी सऊदी अरब जा सकते हैं। उसके पैकेज की भी शुरुआत हो चुकी है, तो आप अपने ट्रेवल एजेंट से या आप खुद से जा सकते हैं। इंडिया से आप श्रीलंका जाएंगे, वहां चौदह दिन आप क्वारंटीन रहेंगे, उसके बाद आप श्रीलंका से सऊदी अरब जा सकते हैं। तो ये दोस्तों फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर कुछ अपडेट थी। बहरहाल आगे और कोई अपडेट होगी तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, थोड़ा बहुत हमारे चैनल का भी ख्याल रखिए।